गदर टू, अरे भाई मेरे, वो जो आवाज़ है ना, वो जो अभी भी गूंज रही है भाई, और वो स्टेडियम ऐसा एकदम मतलब सच लग रहा था इंडिया पाकिस्तान मैच देख रहा हूँ मैं स्टेडियम में डायरेक्ट, बस बाकी कुछ नहीं बोल सकते। कुछ स्टेडियम मतलब कुछ डायलॉग्स तो यार सुना ही नहीं दिए। मैं मतलब जिस तरीके से इस फिल्म में एक्शन है, देखो भाई एक्शन और सनी पाजी का जो दम है ना, मैं सच बोल रहा हूँ, अगर उस एक्शन में कुछ डायलॉग्स में सनी पाजी के बदले अगर कोई दूसरा हीरो आता ना, उसका आवाज़ सुनाई भी नहीं देता। इतने शोर शराबे में भी उनका आवाज़, डायलॉग बाजी और वो एक ये जो स्टाइल है ना उनकी एक अलग, वो कुछ अलग ही है भाई। गदर टू के बारे में मैं बात करूँ तो भाई वो जो एक्सपीरियंस था, मुझे नहीं लगता है कि मैंने 25-26 साल में कभी उस वैसा एक्सपीरियंस कभी किया भी हो यार। मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ। मैंने गदर वन नहीं देखी थी थिएटर में, गदर वन री रिलीज़ के वक्त देखी थी मैंने, टीवी पे बहुत बार हुई थी, लेकिन मैंने सोचा था कि कहीं ना कहीं लाइव में अगर देखने को मौका मिले तो भाई इसलिए री रिलीज़ देखा था मैंने। उसके बाद ये मूवी भाई सीधी बात है, 1971 का सीन आ, उन्होंने दिखाया है। अब आ, वो जो उत्कर्ष का कैरेक्टर है उसको कैसे बचाएंगे उसके पापा, ऐसा क्या हुआ है फिल्म में, क्योंकि बहुत सी चीज़ें उन्होंने, सच बोल रहा हूँ, ट्रेलर में कुछ नहीं दिखाया है भाई, ट्रेलर में कुछ भी नहीं था। मूवी बहुत अलग है, मूवी बहुत सी टॉपिक्स पे है, ये नहीं कि सिर्फ एक लव स्टोरी है। हाँ ये है कि भाई उत्कर्ष भी कि क्यों ऐसा फंसा है कि भाई उसको डायरेक्ट मौत की सज़ा सुनाई गई है, और जिस तरीके से वो धमकी देता है कि भाई तुम जानते नहीं हो कि पंगा किससे लिया है। हाँ ये कुछ लोग जो यूट्यूबर्स थे वो उसका क्या बोल रहे थे ट्रेलर के वक्त, भाई ये डायलॉग्स ये है वो है, भाई जाके देख आइए फिल्म, आपको समझ आएगा। भाई उत्कर्ष का डांस, उसके डायलॉग्स अच्छे हैं, और जो लोग बोल रहे थे ना उसका ही काम ज़्यादा है, क्या मतलब क्या बोलूँ यार, कौन बोल रहा है भाई ज़्यादा काम है उसका। भाई Sunny Deol is the main hero of Gadar two, okay, और देयर इज़ हाई चांसेस कि गदर थ्री आएगी। हाँ सीधा पहले ही बोल दे रहा हूँ मैं आपको, गदर थ्री आने के चांसेस है। और मैंने तो ये भी सुना है कि वो डायरेक्टली गदर टू के बाद वो एक, एक मूवी है संजय दत्त और सनी देओल की, वो उस पर भी काम चलेगा, और पैरेलली गदर थ्री पे भी काम चलने के चांसेस है, एक रिपोर्ट्स के अनुसार तो मैंने ये पढ़ा है। बात करते हैं गदर के कास्ट के बारे में पहले। देखो सनी देओल और Ameesha Patel looks good together. Utkarsh की और उनके अगर हीरोइन की बात करूँ कि उन्होंने भी अच्छे अच्छे लगे, पर ये दोनों एकदम ब्रांड लगे। हाँ अमीषा पटेल जी की उम्र उन्होंने ज़्यादा कुछ बढ़ाई नहीं है, ये बात है, उन्होंने ही बोला होगा मत बढ़ाओ यार, क्योंकि लड़कियों को वैसे भी आदत नहीं रहती है। तो वो उत्कर्ष की माँ है ना, क्योंकि वो तो वैसे हाँ फिर भी वो यंग बहुत दिखती है, संतूर वगैरह यूज़ करती होगी मैं भी। सो ओवरऑल अगर बात करें ना पर यार ये एक बम्पर धमाका है, ये थिएटर की मूवी है। अरे यार इसका रिव्यू क्या करें, रिव्यू करने जा लायक है क्या ये? डायरेक्ट जाइए देखिए यार, पैसा डालिए वहाँ पे, कुछ नहीं भाई, धूम धड़ाका मार धाड़ ख़त्म। और सच बोल रहा हूँ, मतलब सबसे ज़्यादा मज़ा, आप लोग बोल रहे थे ना वो विलन बहुत ही ये लगता है वो लगता है, भाई विलन का यहाँ पे एंगल है ही नहीं कि सिर्फ उस विलन से ही लड़ाई है, ये बहुत कुछ बता जाती है। और मैं ना वो स्टोरी यहाँ पे पूरा नहीं रिवील करना चाहता, एक दो तीन दिन के बाद फुल मूवी रिव्यू पे ही बात कर लेंगे, तभी बात करेंगे। क्योंकि ऐसी अपने टीज़र याद है आपको, टीज़र उसमें बहुत सी चीज़ें दिखाई थी, याद है आपको? हाँ वो गज़वा है हिंद वगैरह टाइप के टॉपिक्स याद है। बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो ट्रेलर में दिखाई ही नहीं थी, जो आपको मूवी में देखने को मिलेगी। क्यों बोल रहा हूँ क्यों, जैसे आपको एक डायलॉग याद होगा ट्रेलर का, उसमें वो बोलता है कि तारा हालत बहुत नाजुक है, ये है वो है। भाई it's not only love story, it's many more, बहुत चीज़ें हैं। मतलब जो आदमी गदर टू को जाएगा ना भाई, वो गदर टू को वापस दो तीन बार भी जाएगा। इस, इस बार सिर्फ लव स्टोरी नहीं है, ये एक बड़ी स्टोरी है, ये मोर देन लव स्टोरी है भाई। सिर्फ लव स्टोरी नहीं है इस बार गदर टू में कि भाई हो गया प्यार ख़त्म, कुछ नहीं, बहुत कुछ है भाई। और डायलॉग और गाने भाई, म्यूज़िक इसका जान है भाई। म्यूज़िक भाई वो मैं निकला, सिर्फ मैं निकला नहीं भाई, हर सॉन्ग इसका ब्रांड है, सच बोल रहा हूँ। हाँ मैं निकला का जो हाइप है ना, वो उससे ज़्यादा किसी का हाइप नहीं है, मैं ओपनली बोल रहा हूँ। क्लाइमैक्स वर्जन भी ऊर्जा का बहुत बेहतरीन है। कुछ इमोशनल जो बीजीएम लग, पीछ, पीछे ऐसे लगा है ना, वो बहुत मस्त लगते हैं भाई। और भाई जिन लोगों को वो उत्कर्ष से प्रॉब्लम है भाई, फिर आप घर ही बैठिए, मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, सीधी बात है, सनी देओल मेन लीड है, मैं बोल रहा हूँ आपको ओपनली। उत्कर्ष का काम है पहले पार्ट से बहुत ज़्यादा है, पर भाई मूवी भी बड़ी है। और आप ऐसा नहीं है कि भाई आप सनी देओल को बहुत मिस करते हो, ओके, मतलब कि भाई सनी देओल है ही नहीं स्क्रीन पे, ऐसा नहीं है। सनी देओल जी का भी बहुत काम है, और बहुत क्या यार, मेन लीड, लीड है वो, डोंट वरी। हाँ अमीषा पटेल जी का है वैसे काम, हाँ, पर फिर भी यार मेन मूवी का भाई पावर सब कुछ कोई है तो सनी देओल है। यस सनी देओल है और उदित नारायण को क्रेडिट मिलना चाहिए, आदित्य नारायण को भी क्रेडिट दूंगा मैं भाई। ओवरऑल ये मूवी ना पैसा वसूल है, बम्पर है, धमाका है। आप अगर ये मिस करोगे कुछ नहीं भाई फिर बचा, क्योंकि गदर टू आपके लिए है भाई। और मैं यहाँ पे इस मूवी में मुझे नहीं पता कि मैं स्टार रेटिंग्स कम क्यों दूँ इस मूवी की, कोई भी इसमें मैं चार स्टार्स दूंगा। हाँ मैं बहुत कंजूस हूँ इसलिए बोल रहा हूँ, फाइव आउट ऑफ फाइव मैं आज तक किसी भी मूवी को शायद नहीं दिया हूँ यार। <laughs> तो वो एक मेरी एक आदत है, बाकी कुछ नहीं। मैं बहुत स्ट्रिक्ट, अगर मैं शायद कुछ टीचर वीचर होता तो भाई मैं वैसे भी स्ट्रिक्ट होता, छोटे छोटे इसका मार्क्स काटता। हाँ अगर आप बोलोगे मैंने वन स्टार क्यों काटा है, आ, तो यार मैं फुल मूवी रिव्यू में बताऊंगा यार एक एक स्टार क्यों काटा है, बस बाकी कुछ नहीं बता सकता अभी, क्योंकि ना कुछ रिवील नहीं करना है मुझे। लेकिन हाँ एक दो चीज़ें हैं जो डिटेल डिस्कस करेंगे तब बेटर है कि मैं बताऊँ उसमें। ओके, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए भाई, ये 500 करोड़ का धमाका है, शेयर करो यार वीडियो को। ये भाई ये रुकेगी ही नहीं, जवान आने के बाद भी नहीं रुकेगी, इसका मैं गारंटी देता हूँ। इसके स्क्रीन्स नहीं जाएंगे जवान आने के बाद, ये मैं ओपनली बोल रहा हूँ। शेयर कीजिए वीडियो को।